राम राम। आज हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय तीन कर्म योग का श्लोक सोलह संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित सीखेंगे। पहला चरण एव शब्द पूरा आने के बाद व पे अनुस्वार आधा म एवं प्र प्र का अर्थ हुआ प आधा और र पूरा। व पूरा है, ती के ऊपर आधा र है, वो आधा र व के साथ करेंगे प्रवर्तित। शब्द पूरा आने के बाद त पे अनुस्वार आधा म प्रवर्तम च च के बाद में है क्र क्र का अर्थ हुआ बिल्कुल वही जैसे प्र है, क्र में आ, हुआ क आधा और र पूरा। चक्र शब्द पूरा आने के बाद क्र पे अनुस्वार आधा म चक्रम। पहला चरण फिर से एवं प्रवर्तितम चक्रम। दूसरा चरण नानु व पूरा है, त के ऊपर आधा र व के साथ पढ़ेंगे वर, त य दोनों अक्षर पूरी दोनों में अ मिक्स करेंगे वर त य, ती की मात्रा बड़ी लंबा खींचेंगे और ह में अ मिक्स करेंगे ती ह, य में अ मिक्स किया य, य में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ना है ह, यह। सेकंड चरण फिर से नानुवर्तयति ह यः। पहला और दूसरा चरण साथ में एवं प्रवर्तितं चक्रम नानुवर्तयति ह यः। तीसरा चरण अघायु री मात्रा के अंदर आधा न री के साथ करेंगे ऋण, और फिर है द्र, द्र का अर्थ हुआ द आधा और र पूरा। द्र पे ई की मात्रा द्री, रिंद्रिया रामो। तीसरा चरण फिर से अघायुरिंद्रिया रामो। चौथा चरण मोघ शब्द पूरा आने के बाद घ पे अनुस्वार आधा म मोघम, पा थ के ऊपर आधा र पार और थ में अ मिक्स करेंगे पार्थ, स में अ मिक्स करेंगे स, जी की मात्रा बड़ी है लंबा खींचना है और ती की मात्रा छोटी है। मात्राओं का विशेष ध्यान रखते हुए लंबी मात्रा को अधिक समय देना उच्चारण में और व में अ मिक्स करना है। जीवती। चौथा चरण फिर से मोघम पार्थ सजीवती। तीसरा और चौथा चरण साथ में अघायु रिंद्रिया रामो मोघम पार्थ सजीवती। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ। एवं प्रवर्तितं चक्रं नान वर्तयति ह यः अघायुरिन्द्रिया रामो मोघम पार्थ सजीवती। एक बार फिर से एवं प्रवर्तितं चक्रं नानुवर्तयति ह यः अघायुरिन्द्रियारामो मोघम पार्थ सजीवती। श्लोक का अर्थ देखते हैं। भगवान ने पिछले श्लोक चौदह और पंद्रह में अर्जुन को बताया कि सृष्टि चक्र की सुरक्षा के लिए यज्ञ अर्थात कर्तव्य कर्म करने जरूरी हैं, नहीं तो सृष्टि का जो चक्र है वो बिगड़ जाएगा। अब इस सृष्टि चक्र के अनुसार चलने यानी अपने कर्तव्य का पालन करने की जिम्मेदारी मुख्य किस पर है? मनुष्य पर है। तो जो मनुष्य अपने कर्तव्य का पालन नहीं करता उसकी ताड़ना भगवान इस आज के श्लोक में करेंगे। एवं, एवं यानी इस प्रकार, प्रवर्तितम यानी परंपरा से या प्रचलित, चक्रम सृष्टि चक्र के, नानुवर्तयतीह यह। इसमें देखिए कैसे शब्द हैं, इसमें शब्द बनेंगे न धन अनुवर्तयति, ती की मात्रा छोटी है एंड प्लस इह। देखिए नानु से बन गया न धन अनु, ठीक है, अ और न की अ की मात्रा मिलके आ बना, इसलिए नानु बना। तो न धन अनु और वर्तयति, ती की मात्रा बड़ी है ना, इसमें छोटी मात्रा बनाओ तो अनुवर्तयति, और ती के साथ में छोटी ती के साथ इह, ई है छोटा, तो छोटी ई और ती की मात्रा छोटी दोनों मिलकर बड़ी ई बनेगा, इसलिए यहाँ पर ती की मात्रा बड़ी दी गई है। तो तीन शब्द बने न धन अनुवर्तयति धन इह। न और अनुवर्तयति, न यानी नहीं, अनुवर्तयति यानी अनुसार चलना, तो न अनुवर्तयति यानी अनुसार नहीं चलता, इह यानी इस लोक में, यह यानी जो मनुष्य, अघायुरिंद्रियारामो, देखिए इसमें आधा र जो है वो अघायु के बाद का विसर्ग घटने पर आएगा, तो अघायु यानी अघायु जो पापमय जीवन बिताने वाले मनुष्य हैं। अब र पे ई की मात्रा है तो इंद्रिया रामो, इंद्रिया रामो यानी इंद्रियों के द्वारा भोगों में रमण करने वाला, मोघम यानी जो संसार में व्यर्थ ही, पार्थ अर्जुन को संबोधित करते हुए भगवान बोल रहे हैं, हे पार्थ, स यानी वह, जीवती यानी जीता है। अर्थ क्या निकला? हे पार्थ, जो मनुष्य इस लोक में इस प्रकार परंपरा से प्रचलित, इस प्रकार कौन सी परंपरा? जो अभी सृष्टि चक्र का हमने पिछले श्लोक में वर्णन किया था। क्या किया था? कि परमात्मा से वेद प्रकट होते हैं, वेद कर्तव्य पालन करने का तरीका बताते हैं, मनुष्य उस कर्तव्य पालन का जो तरीका वेदों में बताया गया है उसके अनुसार उस कर्तव्य का पालन करता है। कर्तव्य कर्म का जब पालन होता है तो उससे यज्ञ होता है और यज्ञ से वर्षा होती है, क्योंकि यज्ञ यानी अपने कर्तव्य कर्म का ठीक ठीक पालन करने पर इसका असर देवताओं पर पड़ता है और देवता भी परस्परम भावयन्तः के अनुसार वर्षा करते हैं। उस वर्षा से अन्न यानी जो खाद्य सामग्री होती है वह उत्पन्न होती है। उस अन्न को खाने से प्राणी उत्पन्न होते हैं और उन्हीं प्राणियों में से जो मनुष्य होते हैं वो अपने कर्तव्य कर्म के पालन से यज्ञ करते हैं। तो इस तरह से ये सृष्टि का चक्र चलता है, जिसने हमने पिछले श्लोक चौदह और पंद्रह में समझा था। तो यही बात यहाँ भगवान कह रहे हैं कि जो मनुष्य इस लोक में, इस संसार में इस प्रकार जो परंपरा से प्रचलित सृष्टि चक्र है उसके अनुसार नहीं चलता, मतलब अपने कर्तव्य कर्म का ठीक ठीक पालन नहीं करता, वह इंद्रियों के द्वारा भोगों में रमण करने वाला अघायु अर्थात पापमय जीवन बिताने वाला मनुष्य संसार में व्यर्थ ही जीता है। क्योंकि इस संसार में हमें मनुष्य शरीर केवल निष्काम भावपूर्वक सभी की सेवा के लिए मिला है। ये मेरा और मेरे लिए नहीं है, ये दूसरों के लिए मिला है। लेकिन फिर भी हम इसे अपना समझकर इसे आराम प्रदान करने के लिए आसक्ति, ममता, कामना से बनते हैं और उसके अनुसार उन वस्तुओं को प्राप्त करने की चेष्टा करते हैं। जबकि हमारा कर्म निष्काम होते हुए संसार की सेवा के लिए होना चाहिए, वो नहीं हो पाता। तो इस कारण हम कैसा जीवन बिताते हैं? पापमय जीवन। और इस पापमय जीवन को बिताने के कारण हमारा ये मनुष्य शरीर पाना व्यर्थ है। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ, हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।